Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आपको बंद गोभी और आलू से बने एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटे से नाश्ते की रेसिपी देने जा रही हूँ। इस नाश्ते को आप सुबह में खा सकते हैं आराम से बनाकर। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में काफ़ी ज़्यादा आसान है। सो गाइस, अगर आपको इसकी फुल रेसिपी चाहिए तो वीडियो में अंत तक मेरे साथ बने रहें और वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप आटा। मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है। इसके साथ ही मैं यहाँ पे लूँगी 1 कप ही चावल का आटा, इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक छोटे साइज का बारीक कटा हुआ प्याज, 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, साथ ही ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच ही ऐड कर देंगे चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर भी ऐड कर देंगे और साथ ही ऐड कर देंगे 1 छोटा चम्मच नमक। नमक अपने स्वाद के हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी 2 कप बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक गाढ़ा सा बैटर तैयार करेंगे। तो देखिए, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए मैंने इसका एक बैटर तैयार कर लिया है। तो इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी है, आप देख सकते हैं, बट हमें इससे थोड़ी सी पतली कंसिस्टेंसी चाहिए। तो मैं इसमें ऐड करूंगी 2 मीडियम साइज के टमाटर, जिसे बारीक मैंने पीस लिया है मिक्सी में और प्यूरी बना लिया है इसका। इसे ऐड करके हम इसे पतला कर लेंगे। आप चाहे तो पानी के साथ भी इसे पतला बना सकते हैं, बट इसे ऐड करने से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सा चटपटा सा फ्लेवर आता है, तो इसे ऐड करना ना भूलें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, अच्छे से मिक्स होने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी है। अब मैंने यहाँ पे एक पैन को गर्म कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी 1 बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। फ्लेम को कर देंगे लो पे। अब मैं ये नाश्ता इसमें डाल दूंगी इस तरह से, आप देख सकते हैं। बट अभी हम इसमें आधा नाश्ता ऐड करेंगे, आधा बचा लेंगे। अब मैं इसमें एक लेयर पत्ता गोभी के पत्तों की रख दूंगी। तो इस तरह से पत्तों को रख देंगे और एक लेयर सी बना लेंगे। पत्ता गोभी की लेयर के ऊपर फिर से ये जो बचा हुआ हमारा घोल था उससे डाल देंगे और अच्छे से फैलाते हुए कवर कर देंगे पत्ता गोभी के पत्तों को।
घोल को अच्छे से फैलाने के बाद पत्ता गोभी के पत्तों को कवर करने के बाद ऊपर से आलू के इस तरह से पतले पतले स्लाइसेस रख देंगे। ये कच्चे आलू हैं तो इस तरह से ऊपर से इन्हें इस तरह से रखते जाएंगे और अच्छे से ऊपर से एक लेयर हम आलू की भी बिछा देंगे इसमें। आलू की लेयर बिछाने के बाद इसके ऊपर से थोड़ी सी चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर देंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर से भी एक चम्मच तेल इस तरह से डाल देंगे। अब इस नाश्ते को कवर करके हम पकाएंगे लगभग 15 मिनट तक लो फ्लेम पे, तब ये अंदर तक अच्छे से पक जाएगा। 15 मिनट हो चुके हैं, इसका ढक्कन हटाकर चेक करते हैं नाश्ते को। तो आप देख सकते हैं ये ऊपर से थोड़ा सा गीला आपको लग रहा होगा, बट ये नीचे से अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसे बहुत ही सावधानी के साथ पलट लेंगे। तो देखिए बहुत ही सावधानी के साथ इस नाश्ते को मैंने पलट लिया है। इस तरह से पलटने के बाद फिर से हम इसे कवर करके नीचे के साइड से 5 मिनट तक लो फ्लेम पे फिर पकाएंगे ताकि नीचे से भी अच्छे से पक जाए। फिर से 5 मिनट के बाद इसका ढक्कन हटाकर देख लेंगे। तो बहुत अच्छे से नाश्ता पक चुका है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। आप किसी टूथपिक या फिर नाइफ की हेल्प से इसे चेक कर सकते हैं ये अच्छे से पका है या नहीं। तो ये अच्छे से पक चुका है, मैंने इसे निकाल लिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये नाश्ता हम सीधा करेंगे तो इस तरह से एक प्लेट में रख दूंगी और इसे पलट लूंगी इसके ऊपर। तो इस तरह से काफ़ी आसानी से ईजिली से ये पलट भी जाएगा और सीधा भी हो जाएगा। नाश्ते को पलटने के बाद मैं इसे कट करके भी आपको दिखा देती हूँ। ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा गर्म है तो इसे पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद ही कट करें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए, क्योंकि ये आटे से बना हुआ है तो इसे सेट होने के बाद ही कट करें। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाने के लिए इसे कट कर रही हूँ। तो देखिए गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यम्मी ये नाश्ता बनकर हो चुका है तैयार। बहुत अच्छे से अंदर तक हो चुका है कुक और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और टेस्टी भी बना है। बच्चों को खिलाइए नाश्ता, काफ़ी सारी सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं आप अपनी पसंद की। सो गाइस, बंद गोभी और आलू से बना ये टेस्टी हेल्दी सा नाश्ता बनकर हो चुका है तैयार, जिसमें हमने काफ़ी हेल्दी चीज़ें ऐड की हैं जैसे कि आटा, और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है खाने में, आसान है बनाने में, तो इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन भी प्रेस कर लें जिससे कि आप पा सकेंगे मेरे हर न्यू अपलोड्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले। So bye bye guys, see you soon on my next video. Till then take care, thanks for watching my videos, thank you so much.